हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका Ecommerce Talks यूट्यूब चैनल में। दोस्तों आज के वीडियो में हम देखने वाले हैं Flipkart Payment Reconciliation. आज के वीडियो में आपके साथ एक छोटा सा मेथड शेयर करूंगा जिसके थ्रू आप अपनी flipkart के जो भी ऑर्डर सेव कर रहे हो उसका प्रॉपर पेमेंट रिकंसिलिएशन कर सकते हो। तो चलिए दोस्तों आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं।
सो हेलो गाइज, आज की वीडियो में जैसा कि हम देखने वाले हैं, अगर आप एक flipkart सेलर हो, flipkart पर अपने प्रोडक्ट सेल कर रहे हो, तो आप अपने हर ऑर्डर आईडी का कितना पेमेंट आपको मिल रहा है ये आप कैसे चेक कर सकते हो, ये आज की वीडियो में हम देखने वाले हैं। दोस्तों इससे पहले मैंने अमेज़न के ऊपर आपके लिए ये वीडियो शेयर किया था कि अमेज़न के हर ऑर्डर आईडी पे आपको कितना पेमेंट अमेज़न की तरफ से मिल रहा है वो आप कैसे चेक कर सकते हो। सारे फॉर्मूला हम लोग सेम उसी तरह का यूज करेंगे और उसी हिसाब से हम लोग इस flipkart के लिए भी अपना जो पेमेंट है वो निकालेंगे कि हमारा हर किस प्रोडक्ट के लिए, किस ऑर्डर आईडी के लिए कितना हमें पेमेंट यहाँ पर मिल रहा है। तो गाइज इसके लिए जैसा कि आपको हर एक गूगल सीट मेंटेन करना पड़ेगा अपना डेली का, और जो भी ऑर्डर आपको जा रहे हैं वो पर डे आपको इस सीट में अपडेट करना पड़ेगा। जैसे देख सकते हैं इस सीट में मैंने डेट वाइज अपना जो ऑर्डर जो होता है वो यहाँ पर अपडेट किया कि किस डेट को कितना ऑर्डर गया हुआ है। तो इससे ही आप ट्रैक कर पाओगे कि आपका जो पेमेंट है वो हर ऑर्डर आईडी के लिए कितना आ रहा है। तो देखिए मैंने तीन सीट बनाया है, तीन कॉलम बनाया है, एक डेट का, एक ऑर्डर आईडी का, एक पेमेंट का। तो डेट में डेट डालना है, देन ऑर्डर आईडी में आपको ऑर्डर अपना ऑर्डर आईडी डालना है, एंड देन पेमेंट में आपको हम लोग रिकंसिलेशन करेंगे। तो गाइज इसके लिए आपको flipkart के सेलर पैनल पे आना है और आपको सबसे पहले तो जो भी आपको पेमेंट मिल रहा है उसका एक रिपोर्ट डाउनलोड करना है। तो आप यहाँ पर report and then report centre में आएंगे तो आपको टाइप्स ऑफ रिपोर्ट मिलेगा। जब टाइप ऑफ रिपोर्ट में आप जाते हो तो यहाँ पर आप देख सकते हैं पेमेंट रिपोर्ट आपको मिलता है एंड पेमेंट रिपोर्ट में आपको सेट सेलेक्टेड ट्रांजैक्शन पे क्लिक करना है और जिस भी मंथ का आपको करना है यहाँ पर रिकंसिलेशन, उस मंथ को यहाँ पर सिलेक्ट करके और इसे जनरेट पे क्लिक कर लीजिए। जनरेट पे क्लिक करने के बाद आपका जो रिपोर्ट है वो जनरेट हो जाएगा। और यहाँ पर देख सकते हैं अभी क्विज में है और क्विज हटने के बाद ये डाउनलोड का ऑप्शन हाईलाइट हो जाएगा, इसे डाउनलोड कर लीजिएगा। तो गाइस जब आप इस रिपोर्ट को डाउनलोड करेंगे तो गाइज आपका रिपोर्ट कुछ इस हिसाब का होगा और इसमें से हमें जो है ये आपको ऑर्डर वाले टैब में आ जाना है और ये रिपोर्ट डाउनलोड करके जब ओपन ओपन करोगे तो देख सकते हैं यहाँ पर रिपोर्ट हेल्प है, रिपोर्ट टीडीएस है, तो आपको ऑर्डर्स वाले टैब में आना है। अब यहाँ पर हमें इसमें से सिर्फ दो ही चीज़ है वो लेना है। तो यहाँ पर देख सकते हैं इसमें बहुत सारे ऑप्शन आ रहे हैं, तो इसमें से आपको दो चीज़ लेना है, एक ऑर्डर आईडी और एक देख सकते हैं सेटलमेंट वैल्यू। तो इस ऑर्डर ये ऑर्डर आईडी में आपको इतना अमाउंट जो है वो मिला हुआ है, इस ऑर्डर आईडी के लिए आपको इतना अमाउंट मिला हुआ है। तो आपको क्या करना है कि इस सबसे पहले ऑर्डर आईडी को कॉपी करना है, तो कंट्रोल शिफ्ट एरो डाउन करेंगे आप तो यहाँ पर आपका जितना भी ऑर्डर आईडी है वो सिलेक्ट हो जाएगा और इसे कंट्रोल सी से आप कॉपी कर लीजिए। कॉपी करने के बाद आपको क्या करना है, सीट पे आना है, जो सीट हम लोग मेंटेन कर रहे हैं इसमें एक सीट आपको और ऐड करना है।
एक सीट और आप जब ऐड करेंगे तो यहाँ पर सीट टू करके एक सीट बन जाएगा और यहाँ पर आप जैसे सेकंड वाले में ये जो है यहाँ पर ऑर्डर बी जो है, बी में आप कंट्रोल शिफ्ट भी कीजिए, आपका जो भी ऑर्डर आईडी हमने वहाँ से कॉपी किया था वो सारे ऑर्डर आईडी यहाँ पर पेस्ट हो जाएंगे। तो गाइज ये हमारा सारा ऑर्डर आईडी पेस्ट हो गया कि किस किस कौन कौन से ऑर्डर आईडी का हमें पेमेंट आया हुआ है। इसके बाद आपको उसी सीट पे वापस से जाना है और यहाँ पर आप देख सकते हैं सेटलमेंट वैल्यू है, तो settlement value control shift arrow down करके आप सेलेक्ट कर लीजिए पूरा आपका जितना सेटलमेंट वैल्यू पूरा नीचे तक जहाँ तक गया हुआ है। तो कंट्रोल शिफ्ट एरो डाउन जब आप करेंगे तो ये सेटलमेंट वैल्यू आ गया हमारा। कंट्रोल सी से इसे भी हम कॉपी करेंगे और हम अपने वापस से सीट में जाएंगे और ये सेकंड जो टैब देख रहे हैं सी नंबर, इसमें हम कंट्रोल शिफ्ट we करके पेस्ट कर देंगे। तो अब हमें पता चल गया कि किस ऑर्डर आईडी के लिए हमें कितना पेमेंट आया हुआ है। तो यहाँ पर हम दे देंगे order ID and then second में हम कर देते हैं रिसीव्ड पेमेंट। तो इस ऑर्डर आईडी के लिए हमें इतना पेमेंट मिला है ये हमें पता चल गया है। तो इसे मैं यहाँ से स्क्रॉल कर देता हूँ ताकि ये स्टिक हो जाए। तो अब हमें ये पता चल गया है कि इस ऑर्डर आईडी के लिए हमें इतना पेमेंट मिला है। ये आपको ऑर्डर आईडी आप अब नेक्स्ट मंथ जब आप आओगे तो इसके नीचे आपको नेक्स्ट मंथ अगर आप रिपोर्ट अभी अगर आप जनवरी का कर रहे हैं, नेक्स्ट मंथ फरवरी का करेंगे तो जस्ट इसके नीचे ही आपको अपना जो रिपोर्ट है वो यहाँ पर बस आप पेस्ट करते चले जाइएगा। तो गाइस देखिए इतन यहाँ पर हमें पता, यहाँ पर हमने मेंटेन करके रखा है कि ये ऑर्डर आईडी हमने सेंड किया है, flipkart में सेल किया है और यहाँ पर हमें पता चला है कि इस मंथ में इस इस ऑर्डर आईडी के लिए पेमेंट मिला है। बस अब हमें इन दोनों को लिंक करना है तो हमें पता चल जाएगा कि इस ऑर्डर आईडी के लिए हमें कितना पेमेंट मिला हुआ है। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, एक फार्मूला लगाएंगे जो हमने अमेजोन वाले सीट में भी लगाया था। यहाँ पर आपको देना है इक्वल टू, यहाँ पर आपको लिखना है V L L double O P, V lookup हमने यहाँ पर लगाया और यहाँ पर इस एरो को आपको देना है, एक ब्रैकेट देना है। देन आपको क्या करना है कि ये जो ऑर्डर आईडी है इस पर क्लिक करना है। इस ऑर्डर आईडी पे क्लिक करने के बाद देख सकते हैं यहाँ पर ऑटोमेटिक आपका आ जाएगा। देन आपको कॉमा देना है और कॉमा देने के बाद जिस सीट में हमारा डाटा है हम उस सीट टू में क्लिक करेंगे और यहाँ पर बी कॉलम में हमसे स्टार्ट है तो बी कॉलम पे एक बार हम क्लिक करेंगे और शिफ्ट दबाते हुए सी कॉलम को क्लिक करेंगे तो दोनों हमारा देख सकते हैं सिलेक्ट हो गया है। देन हम कॉमा देंगे एंड देन हमारा क्योंकि डाटा सेकंड वाले में है तो हम यहाँ पर टू देंगे एंड देन आप कॉमा देके जीरो दे देना है और इस ब्रैकेट को बंद कर देना है और इंटर कर देना है। तो जैसे ही आप इंटर करेंगे तो इस ऑर्डर आईडी के लिए आपको जो भी पेमेंट मिला होगा वो आपको देख सकते हैं यहाँ पर शो कर जाएगा। अब आपको कुछ नहीं करना है, ये जो एरो है इसे आपको स्क्रॉल करके नीचे लाते जाना है। तो जिस जिस ऑर्डर आईडी के लिए आपको जितना जितना पेमेंट मिला होगा वो आपको सब कुछ पता चलता चला जाएगा।
गाइज़ मैंने आपको अमेज़न वाले वीडियो में बताया था कि जगह जहाँ यहाँ देख सकते हैं कुछ नहीं है, इसलिए यहाँ पर नन आ रहा है, तो देखने में अच्छा नहीं लगता, इसलिए हम लोग इस फॉर्मूला को थोड़ा सा रिवाइज करेंगे। और इसमें हम क्या करेंगे, यहाँ पर एक और आपको सेंटेंस ऐड करना, आप चाहो तो ऐड कर सकते हो। अगर आपको ये नन नन अच्छा नहीं लग रहा है तो आप ये फार्मूला को एक्सटेंड कर सकते हो और इसे सही बना सकते हो। अगर आपको ये चाहिए तो आपको कुछ नहीं करना, बस इस फार्मूला को स्क्रॉल करते जाइए। तो मैं इसे ठीक कर, करता हूँ। यहाँ पर मैं इस इक्वल टू के आगे लगाता हूँ इफ ब्रैकेट, यहाँ से आपको ओपन करना है is E double R O R error, then आपको एक और ब्रैकेट देना है। देन ये जो ब्रैकेट हमने दिया है, ब्रैकेट से लेकर के फॉर्मूला जहाँ तक एंड होता है वहाँ तक आप कॉपी कर लीजिए और फिर वापस से यहाँ पर आ जाइए और यहाँ पर एक और ब्रैकेट दे दीजिए और यहाँ पर कॉमा दीजिए और यहाँ पर आप डबल स्लैश दे दें और यहाँ पर आप फिर से एक बार कॉमा दे दें और जो हमने कॉपी किया था वो हमें यहाँ पर पेस्ट करना है और यहाँ पर हमें दो ब्रैकेट लगा देना है और इंटर कर देना है। फॉर्मूला सेम रहेगा, सेम सब कुछ आएगा, बट अब हम जब इसे स्क्रॉल करेंगे तो जहाँ पर फिल ऑन द ब्लैंक्स होगा, जहाँ पर कुछ यानी कंटेंट नहीं होगा, वहाँ हमारा नन नहीं आएगा, बाकी ब्लैंक आएगा, देख सकते हैं। तो ये हमें देखने में भी अच्छा लगता है। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर हमने बिल्कुल ही रिकंसिलेशन कर लिया है कि किस ऑर्डर आईडी के लिए हमें कितना पेमेंट मिला है, ये हमने पूरा रिकंसिलेशन कर लिया है। तो इसे आपको स्क्रॉल करके नीचे चलते जाना है। तो आज का वीडियो अगर आपको पसंद आया हो और आपने इस वीडियो से कुछ सीखा हो तो इस वीडियो को जरूर लाइक कीजिएगा। साथ ही हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को जरूर से सब्सक्राइब भी कीजिएगा। इस चैनल पर आपको मैं ऑनलाइन सेलिंग से रिलेटेड वीडियो देता रहता हूँ। तो दोस्तों देखिए, हमने बस इसे आपको स्क्रॉल करते जाना है, जिस भी जहाँ तक आपका ऑर्डर आईडी गया हुआ होगा, तो हम स्क्रॉल कर लेते हैं। अब ये देखिए हमारा यहाँ तक है, तो हमने यहाँ पर पूरा स्क्रॉल कर दिया। तो देख सकते हैं कुछ ऑर्डर आईडी के लिए हमारा पेमेंट नहीं आया, क्योंकि आपको पता ही होगा flipkart का जो है पेमेंट सर्कल होता है 15 डेज का, 7 डेज का, जिस लेवल पर आप सेलर हो, तो इन सब ऑर्डर आईडी का भी पेमेंट नहीं आया है, नेक्स्ट मंथ आएगा। तो उस मंथ जब आप सीट को यहाँ पर अपलोड करेंगे तो ऑटोमेटिक ले लेगा। तो नेक्स्ट मंथ से आपको क्या करना है, इसी सीट पे आपको बस नीचे क्या करना है, अपना जो भी डेट वाइज है ऑर्डर आईडी यहाँ पर लिखते चला जाना है और यहाँ पर आपका जो भी पेमेंट का जो सीट होगा वो आप नीचे यहाँ पर अपलोड करते चले जाइएगा नीचे यहाँ पे, तो आपका ऑटोमेटिक वहाँ पर अपडेट लेता चला जाएगा। बस आपको क्या करना पड़ेगा कि ये जो फॉर्मूला है यहाँ तक देख सकते हैं ये फॉर्मूला आया हुआ है, यहाँ पर ये फॉर्मूला नहीं है, तो बस यहाँ से आपको ये फॉर्मूला को स्क्रैच करके नीचे करते जाना है, वो ऑटोमेटिक लेता जाएगा। बस आपको डाटा यहाँ पर अपलोड करते रहना है। तो आई होप दोस्तों आज का वीडियो आपको पसंद आया हो और आपने देखा हो कि पेमेंट रिकंसिलेशन flipkart कैसे करते हैं। अगर आज का वीडियो आपको पसंद आया हो तो लाइक जरूर कीजिएगा, साथ ही हमारे चैनल पर नए हो कर दिए चैनल को सब्सक्राइब। चैनल पर मैं आपके लिए ऑनलाइन सेलिंग रिलेटेड वीडियो लाता रहता हूँ। Thank you for watching this video.